एवरीवन मॉनिका एस्ट्रोलोजी में आपका बहुत-बहुत क्वागत है आज हम चर्चा करने जा रहे हैं मई महिने के राशी फलकी और व्रिशब लगने की तब से पहले बात करते हैं ग्रह गोचर से सुर्य 15 तारीक को ब्रिशब राशी में प्रवेश करेंगे बुद का ब्रह्मन 21 तारीक के прич twa व तक वक्र वस्था में और मेश, राशी में पूरे महिने रहेंगे बहुत मंगल दस मही को चेंज हो रहें और करक राशी में प्रवेश करेंगे शुक्र का ब्रह्मन दो मही से मिथुन राशी में पूरे ही महीने रहेगा सबसे पहले शुरुआत करते हैं आपके लगने से ब्रिशब लगन और लगन का स्वामी शुक्र और शुक्र दो तारिक से ही आपके सेकेंड हाउस में चले जाएंगे यानि कि मित्थुन के इराशी में शुक्र सेकेंड हाउस में जाएंगे यहां पर लगनेश का द्वितिय भाव में जाना एक बहुत अच्छी पोजिशन होती है तो करियर के अंदर आपको बहुत ही पॉजिटिव चेंज मिलेंगे आप जो भी कारे करेंगे उसमें आपको फाइनेंशल ग्रोथ मिलेगा पंदरा तारीक के बाद सूर्य लगन में आएंगे तो एक आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी जो भी लोग आईटी क्षेत्र में है जो टेकनिकल लाइन में है जो डिजाइनिंग क्षेत्र में है उनके लिए बहुत लाब है जो भी गवर्मेंट कांट्रैक्ट्ट्ट वर्क करते हैं इवन यह कैसी पुजिशन है कि सूर्य के आने की वज़े से आपके अंदर काफी एनर्जी बहुत जादा पॉजिटिव हो जाएगी और मुझे लगता है कि यह समय आपके लिए बहुत अच्छा है अब जो भी के लिए बहुत ही अच्छी और पॉजिटिव बदलाव लेकर आएगा सेकंड बार सेकंड हाउस की बात करते हैं सेकंड हाउस का स्वामी बुद्ध है और बुद्ध वक्रवस्था में बारवे घर में है शुक्र द्वितिय भाव में देखो कंटिनियूस बेस पर आपको ल भी बोल रहे हैं बहुत सोच समझ के पहले से प्री प्लैन होकर बोलिएगा क्योंकि यहां बोलने में बहुत बड़ी मिस्टेक होती है आपको प्रेजंटेशन भी दे रहे हैं तो वहां पर भी आपको वाणी का पंदरा तारीक तक वक्र वस्था में होना तुमारा वाणी थान का स्वामी बुद्ध है तो जब वक्री अवस्था में होता है तो वहां पर प्रेजंटेशन में मिस्टेक हो जाती है तो पंदरा तारीक तक इस चीज़ का वाणी के अंदर बहुत सैयम रखेगा और यह सेविंग्स को 12 आउस में राहू के साथ जाने पर मुझे लगत दिया से प्रिंट कर वाता है और साथ सात में सेविंग्स का कुछ इन्वैस्मेंट्स होते हैं और इतना जरूर को हूँगी कि जो भी इन्वैस्मेंट करते हैं बहुत सोथ समझके कीजिएगा एहाँ पर मिस्टेक होने की सम्भाव ना बनकी उसके बाद की परिस्तातिया आ आपको बचना चाहिए देखिए यहां शुक्र की वज़े से फैमिली के अंदर भी एक बैटर मेंट आएगा मुझे लगता है फाइनशली तो ग्रोथ का ही समय है मगर इन्वेस्टमेंट सोच समझ के कीजिएगा तर्थी अभाव की बात करते हैं देखिए सेकेंड हाउस में मंगल की अवस्طा दस तारीक तक है और बाद में मंगल आपके तर्थी अभाव में आएंगे अब ये ऐसी अवस्ता है कि मंगल नीचस्ट हो जाते हैं तो बहुत जादा स्थान परिवर्तन को मुझे लगता है अवाइड करना चाहिए, यहाँ पर कोई भी बड़ा परिवर्तन आप करते हैं, दस तारिक से पहले कीजिए, क्योंकि थर्ड हाउस परिवर्तन का होता है, भाई बहनों के साथ संबंदों में बहुत शांती बना के र ज़राते हैं, यहाँ बहुत बड़े चेंज को, ट्रांसफर्स, जॉब, वहाँ पर comfort zone आपको जल्दी प्राप्त नहीं होगा, मगर बहुत सहिम बना के रखना पड़ेगा आपको यहाँ पर, देखे, जहाँ पर भी स्थित हैं, वहाँ पर रही हैं, तो वहाँ जादा परिवर्तन कीजिए, क्योंकि यहाँ मुझे लगता है, कि मंगल की वज़े से आपको वो जो स्थिरता चाहिए, वो प्रदार नहीं होती है, दस तारिक के बाद इस तरह के निर्णे लेते हैं, तो सोच समझ के लीजिए, चतूर्द भाव की बात करते हैं, चतूर्दे शिस और प्रॉपर्टी लेने खरीदने के लिए काफी मदद करेंगे, मगर स्थूर्य जो है वो 12th house में है, यह अवस्ता में मुझे लगता प्रॉपर्टी से रिलेटेट डिशिजन आपको अगर लेने हैं, तो आप 15 तारिक के बाद लीजिए, तो जादा बेटर रहेगा, उसक पूरिय राहू की एक यूती बनती है, और चतूर्थे शोकर ही बन रही है, तो यहाँ पर कोई भी प्रकार की माता के स्वास्ता से रिलेटेट प्रॉब्लम्स है, माता के साथ क्लैशिस होने की संभावनाय बनती है, तो वहाँ आपको बहुत शांती बना के रखने हैं, कु बहुत बड़े डिशीजन सभी प्रॉपर्टी के अगर आप लेते हैं, शुरू के 15 दिन में बहुत जगड़े की प्रवृत्ती रहेगी, और वाणी का स्वामी वक्री है, तो मुझे लगता है 15 तारिक तक तो शांती बना के ही रखने ही चाहिए, अगर प्रॉपर्टी का क सब्सक्राइब करते हैं, तो इस महीने मुझे लगता है कि 15 तारिक तक तो बहुत-बहुत संभल के रहना चाहिए, क्योंकि यहां आपको काफी नुकसान होने की संभावना है, यह पूरा ही महीना मुझे लगता है रिस्क बिल्कुल नहीं लेना चाहिए, मिनीमम जीरो रिस पर चलिए, और बड़े इंवेस्मेंट 15 तारिक तक बिल्कुल मत कीजिएगा, बहुत-बड़े नुकसान होने, इसलिए कह रहे हैं, उस शेयर मार्केट वालों को बहुत संभल के रहना है, यहां स्टूडेंट्स की बात करते हैं, तो स्टूडेंट्स के लिए भी आते हैं, वहां पर मुझे लगता है कि वो उस लेवल की सफलता यहां पर प्राप्त नहीं हो पाएगी, हाँ यह जरूर कहूंगे कि यह बुद्ध राहों के यूती, आपको लगेगा कि यह कोर्स चोड़ के दूसरा कोर्स करना चाहिए, इस प्रकार के बहुत सोच समझ के आगे बढ़िएगा, मुझे लगता है कि अभी स्थिर्ता के साथ एक चीज़ को पकड़ के रखिए, बुद्का वक्री ब्रह्मन है, व्यक्ति को ब्रहमित कर देता है, कोई भी लव रिलेशन्शिप में डाल देता है, अपने एजुकेशन से आपको दूर लेकर जाता है, यहाँ पर जो लोग दवाईयों का काम करते हैं, यहाँ पर जो लोग दवाईयों का काम करते हैं, जो स्टूडेंट्स बाहर जाना चाहते हैं, विदेश जाना चाहते हैं, उनके लिए बहुत अच्छे सफलता के योग है, आईटी क्षित्र में, मेडिसिन के क्षित्र में, तो उनके लिए betterment है, मगर मुझे लगता है कि education में जो-जो students है उनको बहुत ध्यान रखना पड़ेगा, even आपके संतानों के साथ, यानि कि अगर विशब लगने के हैं, तो संतानों के साथ भी आपके छोटे-मोटे classes हो सकते हैं, तो वहाँ पर संबंधों में बहुत शांती बना के रखनी पड़ेगी, मुझ आपका द्वितियेश भी है, यानि कि family का भी स्वामी है, और आपका पंचवेश भी है, तो बच्चों से related भी है, education से related भी है, तो वहाँ पर आपको वक्री होने पर 15 तारीक तक बहुत संबल के नेने लेने पड़ेंगे, तो आपके लिए betterment आएगा, यहाँ पर ऐसा है कि family में बहुत शान्ती बना के रखनी पड़ेगी, relations में शान्ती बना के रखनेगी, बाके financially growth बहुत अच्छा है आपके लिए, 6th house की बात करते हैं, 6th lord शुक्र बन कर पहले लगन में और फिर आपके second house में, यहाँ पर किसी को भी पैसे उधार देने से आपको बचना चाहिए, आपको एक तरह से कहा जाए कि कोई भी प्रकार का loan लेना चाहते हैं, तो loan प्राप्ती के योग है, आपको loan प्राप्त हो ज स्वास्तिका देफिनिटली ध्यान रखना पड़ेगा, अगर हाट से कनेक्टेड कोई भी problem है, कॉलेस्टरोल से कनेक्टेड प्राप्लम है, तो वहाँ पर और शुगर रिलेटड प्राप्लम है, वहाँ पर भी आपको ध्यान रखने की जरुदत है, क्योंकि यह एक ऐसी स् है कि 12th house काफी activated है तो अपने स्वास्त के पीछे कुछ खर्चे हो सकते हैं तो वहाँ पर आपको बहुत शांती बना के रखने पड़ेगी एक चीज बहुत पॉजिटिव है कि लगनेश की स्थिती बहुत अच्छी है तो बहुत डरने की जूरत नहीं मगर फिर भी आपको सब्सक्रावी नहीं हो पाएंगे मंगल की दरश्टी की वज़ा से एक तरह से चीजे काफी हद तक कंट्रोलेबल रहेगी तो वहाँ डरने की कोई जूरत नहीं कि 7th house की बाद करते हैं सब्तमेश मंगल बनकर नीचस्त है देखिए यह महीने relations को ही मेंटेन करना है आपको क् दृतियेश और पंचवेश की जो अवस्था है बुद्ध की अवकरी ब्रह्मण वो भी है साथ में मंगल जो आपके लव पती-पतनी के जो अफेर्स है उन मतलब पती-पतनी के बीच के तो संबंध है उनकी बात की जाए पार्टनर्शिप की बात की जाए तो वहां पर मंगल एक तरह से देखा जाए तो आपके नीचस्त अवस्था में आते हैं दस तारिक के बाद तो वहां आपके संबंध हो में मुझे लगता है कि बहुत जादा क्लैशिस होंगे मंगल का नीचस्त होना वो भी पराकरम भाव में बहुत अच्छी अवस्था नहीं मानी जाती तो यहां आपको बहुत पीस्पूली संबंध को हैंडल करना है अगर कोई भी प्रकार का डाइवोर्ट से किनेक्टेड बाते चल रही है या अभी कोई भी रिसेंटली आपका कोई मैरेज की अवस्था है तो वहां पर आपको अपने संबंधों में बहुत बहुत अगर कहीं पर भी मैरेज के फाइनलाइज होने की बात है तो वहां पर मुझे बाधा नजर आती है अगर कहीं पर भी आप शादी करना चाहते हैं या इस तरह की कोई अपपोर्टिनिटी चाहते हैं तो वहां पर आपके चीजों में काफी डीलेज और बाधा रहेगी यह एक ऐसी स्थिती है कि आपको मेरे हिसाब से अभी कोई भी प्रकार का पार्टनर्शिप नहीं करना चाहिए वही आपके लिए बैटा रहेगा अब बात करते हैं एट्थ हाउस की एट्थ हाउस का लौड ट्वेल्थ हाउस में राहो के साथ बुद्ध के साथ देखिए यह एसी चीज़ है कि जहां पर रिसर्च ओर्येंटेड मेडिकल रिसर्च आइटी रिसर्च उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है लिट्रेचर का रिसर्च कर रहे हैं उनके भी अच्छा है मगर गुरू राहो के साथ है खुद के घर को भी देखते हैं तो एक तरह से आपको अपॉर्चिनिटीज देंगे रिसर्च की अध्यात्मिक चिंतन की यह सब तीजों में आपका काफी इंट्रेस्ट बढ़ेगा मगर एक चीज में जरूर कहूंगी के राहो के साथ होने की वज़र से आपको एक भटकाओ भी होगा और फॉरेन लैंड्स की तरफ अगर आगे बढ़ना चाहते हैं तो वहाँ पर भी थोड़ा डॉक्युमेंटेशन में बाधा मुझे अभी नजर आती है अब बात करते हैं 9th house की 9th house का स्वामे 10th house में स्वग रहे हैं वस्ता विशनी यहां भाग्य का स्वामी कर्म के साथ जुड़ा हो है काम जितना करेंगे भाग्य का सपोर्ट 100% साथ में है तो जहां पर भी स्थित हैं बिजनस के अंदर है आप ऑईल का बिजनस करते हैं या कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं कोई भी प्रकार का ऐसा कोई भी material से connected आप spiritual foundations के अंदर काम करते हैं हर तरह से भाग्य का सपोर्ट आपको प्राप्त है opportunities भ बहुत भैतर रहेगी और यह महिने जो मंगल की अवस्था है वहां पर relations को काफी अच्छे से आपको handle करना पड़ेगा बाकि भाग्य का सपोर्ट कर्म से साथ जुड़ा है तो कर्म और भाग्य एक साथ है यहां पर तो जहां काम है वहां opportunities भी है और आपके लिए betterment भी है 10th house की बात करते हैं 10th house में शनी स्वग रही है वस्था में है तो यह देखे डेफिनेटली महनत बहुत जादा करवाएगा आपको हर तरह से टेक्निकली जो लोग काम करते हैं उनके लिए बहुत अच्छा है मैंने यह भी कहा कि डॉक्टर से हैं एंजिनियर से उनके लिए अच्छे वस्ता है बिजनस में काफी अच्छे opportunities हैं मगर यह बहुत जादा struggle करने के बाद बहुत महनत करने पर चीज़े देता है मगर overall आपके लिए result बहुत positive होगा यहां जहां पर भी है वहां पर सिथ होकर कारे कीजिए तो उसमें जादा betterment मिलेगा आपको अगर हो सकते तो दस तारिक से पहले कोई भी परिवर्तन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं बाद में बहुत सोच समझ के आगे बढ़िएगा अब बात करते हैं 11th house की 11th house का Lord 12th house में राहो के साथ लाभ में मुझे लगता है कि लाभ का स्वामी नाश भाव में है तो भाग्य का support है financial income भी है म अगर लाभ का expectation level बहुत जादा और वहाँ पर match up नहीं हो पा रहा तो लाभ में कुछ हद तक कमी लगेगी आपको एक deficiency लगेगी तो वहाँ पर थोड़ा आपको कोई भी financial offer या कोई भी प्रकार का बड़ा investment या बड़ा risk लेना हो तो मुझे लगता है कि नहीं लेना चाहिए 12 house की बात करते हैं बारवे घर का स्वामी मंगल है और वो नीचस तवस्था में है इस महीने कोई भी foreign investment दस तारिक से पहले कर सकते हैं उसके बाद मत कीजिएगा करो तो भी बहुत risk नहीं लेना बहुत minimum risk पे कारे कीजिए foreign lands के connected कोई भी काम है उसमें थोड़ा सा मुझे लगता है दस तारिक के बाद चीजों में आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ सकता है तो वहाँ पर शांती बना के रखिएगा ये व्याय स्थान है खर्चों पर नहीं अंतर रखिए कोई भी court cases चल रहे हैं तो वहाँ पर बहुत बहुत दस तारिक के बाद शांती बना के रखिए क्योंकि मुझे लगता है बहुत वाणी के अंदर mistake हो गई यहाँ पर तो आपको बहुत नुक्सान होने की संभावना है तो कि 12th Lord Mangal नीचस्त हो रहे हैं तो जो भी court के कचेरी के काम चल रहे हैं या कोई भी इस प्रकार की divorce cases चल रहे है प्रॉपर्टी के cases चल रहे हैं तो वहाँ पर आपको rebellious नहीं होना हर चीज का विरोध करके लड़ाई जगड़े करके और चीजों को बिगाड़ने की इन्वेस्मेंट करते हैं तो पंदरा तारीक के बात कीजिएगा वहाँ पर जो सेविंग्स इन्वेस्ट कर रहे हैं तो वहाँ बुद का 12th house में जाना बक्रवस्था में तो वैसे तो इन्वेस्मेंट सोच समझ के करने चाहिए यहाँ पर मुझे लगता है कि बहुत बड़ लेना चाहते हैं तो description box में मैंने अपना email अड़ी दिया हुआ है astrologymonica.gmail.com आप उसमे mail कर सकते हैं मैं आपको पूरी ही जानकारी प्रदान करूं कि कैसे मुझसे contact किया जा और कैसे मुझसे consultation लिया जाए अपनी परिस्तितियों को ज्यान में रखते हुए अपने पूरे ही मह किने को प्लान कीजिए और हमेशा खुश रही है थैंक यू सो मच जैश्री कृष्ट